हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल इजी मैट में दोस्तों मैं नीरच कुमान मौर आज आप सब के लिए अलजेब्रा के कुछ महत्वपूर प्रसनों के लिखे आये हैं जो लग भग सभी कमप्रेटी एक्जाम में पूछे जाते हैं तो दस चलिए दोस्तों बिना देरे की आज के सेशन के सुरुआत करते हैं यहां पर दिया गया प्रसनों यदि aq फ्लस बी क्यो बराबर बहुत है और a b बराबर कितना है आठ तो बताई ये a प्लस b का मान कितना होगा जबकि हमको दिया क्या गया है a q फ्लस b क्यो बराबर तो करना क्या है दोस्तों यहां से अगर हम निकालेंगे वी बराबर हमको क्या दिया गया है जबकि हम जानते हैं यहां और बी के बीच में कोई चिन नहीं है बुड़ा का चिन दिया गया है तो ए गुड़े बी बराबर 8 हो गया अब यहां से A गुड़े B अगर हमको पता है तो हम 8 को भी गुड़ावे तोड़ सकते हैं क्या तोड़ेंगे 4 गुनी 8 तो यहां से जो यह पहला मान दिया गया है A का तो यह जो हमको पहले दिया गया है यह हमारा क्या हो जाएगा A बड़ाबर 4 हो गया है और B बड़ाबर क्या हो जाएगा दो बस यहीं से हमें थोड़ा logic आगाना है दोस्तों अगर यहां से हम समझ लिए तो हमारा क्या हो जाएगा पूरा सवाल बस कुछ second हो में आ जाएगा करना क्या है A और B को हमें एसे तोड़ना है, जो हमको 8 दिया गया है, ऐसे तोड़ना है, कि यहां से A और B का वैल्यू जो पृप्त हो, इसमें हम रख दें तो इसका मान इसके बराबरा जाया है। यहां पर क्या दिया गया है एक्यूब प्लस बी क्यूब बराबर 72 जबकि यहां से हम देख रहे हैं ए बराबर हमको चार दिया गया है तो चार का क्यूब और बी का मान कितना दिया गया है दो दिया गया है तो दो का क्यूब चार का क्यूब करेंगे दोस्तों चार चुका सोलर और Musora बिटेर का सोलर slash 64 एक सलरर प्लस 2 का तीन फर गुड़ाकरे किरें दो गुंदा दो गुंदा दो तो कितना होगा .श४ आर टो चार गुंदा कितना हो जाएगा मां ग्र इसका हम क्या खरींग करना है क्या निकाहना है कि έχει प्लस B का या होगा यहां से हमें पटा है इससे देखना चалог एक की जगा चार रखेंगे और पी की जगा कितना दिया गया है दिया तो चार ऑर दो को शूड़ें जाती है यह कितना जाएगा रोर हम देखएगे आप संजो दिया गया है यह कितना है और यह हमारा किया दूस्तों से चले दूसरा लेकर चलते हैं दूसरा एक्जम्पल तो यहां से हम देखेंगे दूसरा प्रस्तों हमको कह दिया है यह दि एक्स क्यूब माईनस वाई क्यूब का मान क्या होगा करना क्या है यहां से हम देखेंगे हमको दिया गया है एक्स वाई बराबर बार और एक्स मानस वाई बराबर चाट तो हमसरा वैलियू की इसका पुछा गया है x cube minus y cube का value क्या होगा इसके लिए हमने simply आपको ठीक बता दोस्तों करना क्या है कि x और y का जो हमको value दिया गया है 12 हम यहां से इसका खंड करेंगे और इसका हमें ऐसे खंड करना है कि simply हमारा क्या होना चाहिए x में से y को घटा है तो 4 आए तो सबसे पहले आप simple क्या करेंगे कि 12 का जो यहां पर y का गुड़ा है तो 12 का गुड़न खंड निकाल लेगे अगर हम 12 का फैक्टर निकालेंगे तो फैक्टर हमारा क्या मनेगा 4 312 और 6 का 2 में 6 212 तो हम 4 में से 3 अगर हम इसको x और इसको y मान थाएंगे चार तो यह हमारा क्या जाएगा बराबर यानि कि यहां से हमको जो गुड़न खंड प्रायक्ट Church X का वैल्यूश और y का वैल्यूश और यहीं क्या करना है दोस्तों में x का वैल्यू2 यहां से प्राफ्च हो गया है हमको प्रात क्या हो गया, x into y बराबर 6 into 2, x का value 6 और y का value जो 2 यहां से प्राप हुआ है, यही हमें क्या करना है, इसमें उपर put up करना है, मान क्या दिया गया है, उपर x cube minus y cube, क्या है x cube minus y cube का हमें value ग्यान करना है, अब यहां से क्या करेंगे, x का value कितना है हमारा, हम देखेंगे कि x का value जो है यह हमारा किसके बराबर आ गया 6 के तो x की जगह 6 रखेंगे 6 का whole cube minus y की जगह पर देख रहे हैं 2 दिया गया है तो y का value 2 रखेंगे 2 का whole cube & 6 का हम 3 द गुदा करेंगे तो कितना आएगा ? 6 का 3 द गुदा करने का मतलब 26 के गुदति छ CHA के गुदति छh तो छो के गुदति छा तीस और द गुदति च्छा करेंगे कितना आएगा दो sLAabile माइनिस 2 का eerste करेंगेs के 2 के दो नि 4 4 के दो नि 8 अब क्या करेंगे यहां से 216 में से जब 8 को घट आएंगी तो कितना आएगा 208 और यही हमारा क्या आ जाएगा um अम धेकर प्रश्मि territori auta कहां लिए गया supporting the naarफ में अहें सही है हमको क्या क्या गया हमारा 208 थिक चलिए आगला प्रस देख करके चलते हैं देखें अगला प्रस्ति क्या दिया गया है यदि x इंटू y वराबर 18 और x square प्लस y square वराबर 45 हो तो x प्लस y का whole square का value कितना होगा यहां पर हमें गयात करना है तो हम क्या करेंगे दोस्तों यहां से हमने simply बताया है कि अगर इससे हमारा खंड नहीं बना तो हम x और y का 18 हमको खंड कितना दिया गया है x into y बराबर 18 दिया गया है तो यहां से आप simply गुड़ा निकालेंगे x और y क का जो गुड़ा दिया गया है हमें ऐसा गुड़न खंड करना है कि x और y का जो आए माल हम रखें कि लिए कितना आना चाहिए तो 18 के लिए हमारा x और into y का कितना गुड़न खंड बनेगा एक तो बनेगा च्छा तरीक अठार एक्स का value 6 और y का value 3 और दूसरा क्या बनेगा 9 के दूनी 18 9 के गुड़े 2 बनेगा यह हमारा इसका क्या बनेगा 18 का factor बनेगा अब 18 का factor 9 के गुड़त के दूँ अगर हम लेंगे तो यहां से देखेंगे x का square 9 के 9 81 हो रहा है 45 से ज्यादा हो रहा है तो अर्था 3 हमारा factor तो बनेगा ही नहीं तो हम इस factor को मिटा देंगे बचा हमारे यहां से x बराबर 6 हो गया और y बराबर 3 क्योंकि जब एक फैक्टर हुआ नहीं तो दूसरा फैक्टर तो निशित ही होगा x बराबर हमारा कितना बन गया अच्छा और y बराबर 3 बन गया अब यहीं चीज हम इसमें रखेंगे कि देखेंगे किया यह हमारा फैक्ट बराबर है कि नहीं तो सवाल में क्या दिया गया है? X square plus Y square बराबर 45. तो S X का value 6 दिया गया है तो 6 का square और Y का value 3 दिया गया है तो 3 का square अब क्या करेंगे 6 का square करेंगे कितना आएगा 36 और 3 का square करेंगे 9 तो 36 9 कितना हो गया 45 इस 45 के क्या है बाराबर है यानि कि यहां से हमें X का value 6 और Y का value 3 पता चल गया है तो हमें किसका value ज्यांत करना है एकस प्लस Y का whole square तो यहां से हम निकाल सकते हैं कि X plus Y का whole square बराबर X का value कितना दिया गया है 6 दिया गया है और Y का value 3 का whole square तो 36 कितना हो जाए गर 9 और 9 का square अगर हम करेंगे तो कितना आएगा 81 यही हमारा क्या बनेगा a answer यह हमारा answer दूस्तों निकालना है और जो आपका फैक्ट्र सही है बस उसी मेंसे एक आपको X मानना है, दूसरा Y मानना है, आपका क्या होगा, कि कम समय में आप आसानी से सवाल को सरल कर जाएंगे, चलिए अगला प्रस लेकर करके चलते हैं, यहां से हम देख रहे हैं क्या दिया गया है दोस्तों, यह प्रस नगला क्या है, यह एक्स माइनस Y बराबर दो, तथा X स्कॉयर प्लस Y स्कॉयर बराबर 20, तो X प्लस Y का होल स्कॉयर का मान कितना होगा, यह प्रस थोड़ा उस लॉजिक से हट क्या है, तो आपको करना क्या है है प्रस्न में जो दिया गया है यादि x- y ब्राबर 2 और अगले में कहा दिया गया है एक्स स्क्वाइर प्लस y स्क्वाइर बराबर 20 अब 20 को हम ऐसे तोड़ दें कि इसक्वाइर करने दोनों का हम 20 को जोड़ें ऐसे जोड़ें कि हम क्या करें उसका भी x का स्क्वाइर और दोनों यानि कि जो दोनों जोड़ेंगे हम उसका भी स्क्वार कर सके तो यहां से x स्क्वार प्लस y स्क्वार बराबर 20 20 को हम क्या कर सकते हैं 16 प्लस 4 में तोड़ सकते हैं यह नहीं तोड़ सकते हैं x का square plus y square बराबर 4 का square plus 2 square यहां से यह बन जाएगा 4 का square 16 और 2 का square 4 इसलिए हमने इसको तोड़ा है square के टर्मे में अब यहां से हमारा इसको हम लॉजिक कर सकते हैं x square बराबर 4 का square x square बराबर हमारा क्या बन गया 4 का square यानि square square cut जाएगा तो x बराबर हम को 4 मिल गया और यहां से y square बराबर क्या हो गया 2 guidकky 2 तो 1 चार Metroid X Csward & 4 योग का सकते हैं फिलना यहां से एक्सट बराबर चार principle क्या जोड़ते सवाल रहा है एक्वेशन रहा है टूर सर चार वायोग का गटाएंगे प्रे यहां से यहांसी देखं़ एक्वेशन के बिदिनाु सब्टा गगार को इसकार नहीं की तो हम देखरेंगे हैंा है और ये दियाया है और मैंने और स्थude इस प्लस में में तोड़ना है उदहर में इंटू में तोड़ना है उदर में तोड़ने यह प्लस में तोड़ेंगे और और ऐसे प्लस में तोड़ेंगे कि यहां पर इसक्वाइर है तो दोनों तरफ दोनों पतका हमारा क्या बन सके इसक्वाइर बन सके तो हमने तोड़ा 16 प्लस 4 में अब 16 का इसक्वाइर करेंगे बराबर क्या मिल गया हमको यहां से 2 मिल गया तो हम यही x और y का value इस सम्मिकर्ण में रख करके देखेंगे कि दोनों का हमान हमारा बराबर है कि नहीं तो x बराबर 4 और y की जगा 2 रखें तो हमारा कितना गया 2 आ गया open नीशे बराबर हो गया हमारा तो यहां से हम क्या मन निकालना है तो एक का वैलिव चार और वाइक का भी वैलिव दो रखेंगे तो चार दो च्छा चा काई स्क्वाइर उचा गया है तो चाई स्क्वार कितना जाएगा 30 से यह हमारा क्या बनेगा आंसुर बनेगा दोस्तों अगर आज की ये वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक से लाइक शेयर और कमेंट अवसे करें दोस्तों यदि आप इस चैनल पर नए है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब को और बेल आइकन को अवसे दबा लिजिए और ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा शेयर थेंक्यों दोस्तों जैनल